इस वीडियो में हम आपको बताएंगे एक कोर्स के बारे में जिसको UGC ने स्वैम प्लेटफॉर्म पर स्टार्ट किया है और जो की पूरी तरीके से फ्री है और ये एक आनलाइन कोर्स है तो इस कोर्स का नाम है फ्री आनलाइन कोर्स आन आर्टिफिसियल इंटेलिजेंस बाई UGC ने स्वैंस है तो जो भी कंप्यूटर साइंस बैगराउंड के लोग है प्रोपेशनल्स हैं या स्टुडेंट्स हैं वो इस कोर्स को फ्री आप काश्ट कर सकते हैं आए जाल लेते हैं डिटेल में इसके ब ये प्रोफिसर साहब आलडेडी पीहडी हैं और इस समय ये डीन है फेकल्टी आप कंप्यूटर टेकनोलिजी जी एलेस इन्वेस्टी में इन्होंने अभी तक तीन किताबें लिख ली हैं और जो की आक्सवोर्ड इन्वेस्टी प्रेस से पब्लिस हो चुकी है और आगे ज इस्टार्टिंग डेट है वो साथ जन्वरी 2021 है ये कोर्स जो खतम होगा वो तीस अपरेल 2021 को खतम हो जाएगा एकजाम डेट की बात करें तो आठ मई 2021 को इसका एकजाम होगा इन्रोल्मेंट 28 फरवरी 2021 तक इस कोर्स में किया जा सकता है उसके बाद अगर केटिगरी की बा में और study करना चाहता है basic knowledge चाहता है तो वो इस course को कर सकता है आईए अब जानते हैं कि sports में आगे क्या-क्या पढ़ाया जाएगा चलिए देखते हैं अब जो है कि क्या-क्या आएगा इसमें जो है क्या-क्या पढ़ाया जाएगा तो यह आप देख सकते हैं जो first week है यहाँ पर first week देख सकते हैं first week में आपको पढ़ाय जाएगा introduction to artificial intelligence and state space search और इसमें cover होंगे three modules one two three modules cover होंगे फिर दूसरे week में आप देख सकते हैं introduction to unguided and guided search यह और इसको cover करेंगे four, fifth और six module उसके बाद week three में आएगा problems in search and solution, genetic algorithms साथ और आठवा module इसमें cover होगा week four में neural networks, BPNN, learning process in BPNN जिसमें की 9, 10 और 11 module cover हो जाएंगे week five में some other search methods and admissibility होगी जिसमें की 12, 13, 14 और 15 modules आपके cover होंगे week six की बाद करें तो इसमें planning होगा जिसमें 16, 17, 18 और उसके बाद week seven में game playing 19 और 20 module cover हो जाएंगे आठमी week में आप देख सकते हैं revision and assignment week इसमें जो है यह दे रखा है यहाँ पर इसके आगे निल तो यहाँ पर कुछ नहीं है अब week nine के अगर हम बात करें तो week nine में आपका आजाएगा minimax and other game playing algorithms और इसमें module खतम होंगे आपके 21, 22 और 23 week ten में using predicate logic for knowledge representation और इसमें 24 से 25 module खतम हो जाएंगे week eleven में resolution and non-monotonic reasoning और इसमें 26 से लेके 27 तक module खतम हो जाएंगे week 12 की अगर हम बात करें तो strong method for knowledge representation fuzzy logic and cd इसमें आपके 28 से 30 module कबर हो जाएंगे week 13 की अगर हम बात करें तो week 13 में आपको scripts and introduction to expert systems जिसमें की यह पढ़ाया जाएगा और इसमें 31 से लेके 33 तक module खतम हो जाएंगे week 15 की बात करें तो revision, assessment and evaluation जो की इसमें none है तो इस तरीके से यह पूरा course आपका जो है 15 week का है जो की आपका 15 week में खतम हो जाएगा तो बहुत ही बढ़िया अपरिशन्टी है आपको free आप कास्ट इस course को online करना है कोई पैसा नहीं लएगा और इसके बाद आपको certificate भी मिलेगा तो मैं समस्ता हूँ यह बहुत ही important जानकारी आपनों के लिए है जो है और आप लोग इस course को जरूर करें नीचे आप देख सकते जैसा मैंने आपको पहले बताया था यह जो है तो यह मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ इस समय करजेंटली यह GLS University में पढ़ा रहे हैं तो बहुत बहुत धन्यवाद आपनों को और जादा से जादा बच्चे इस course को join करें और इस free course का फायदा उठाएं बिसकली जो computer science stream के बच्चे हैं उनको जरूर यह course करना चाहिए जो है ओके बच्चो थैंक्यू फिर अगले वीडियो में नए material के साथ मिलेंगे